हेलो एवरीवन, आप सबका इस चैनल पे फिर स्वागत है। हमारा आज UPPCS के लिए टेस्ट संख्या पाँच है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सतत विकास लक्ष्य 2020 में भारत का कौन सा स्थान था? आपके ऑप्शन हैं ए 115वीं, बी 117वीं, सी 140वीं या डी 141वीं। तो बताइए कौन सा आंसर सही होगा? तो दोस्तों इसका आंसर सही होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी 117वीं। हमारा भारत पिछले साल 2019 में दो स्थान फिसलकर एक सौ सत्तरवें स्थान पर आ गया है। मतलब पहले हमारी रैंकिंग 115वीं थी 2019 में और 2020 में हमारी रैंकिंग 117वीं हो गई है। ये सतत विकास लक्ष्य संयुक्त राष्ट्र द्वारा 2015 में एजेंडा 2030 के रूप में अपनाए गए थे। सतत विकास लक्ष्य को प्राप्त करने में सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में केरल, हिमाचल प्रदेश और चंडीगढ़ का शीर्ष स्थान रहा है। नेक्स्ट, प्रकाश सीधी रेखा में चलना प्रतीत होता है क्योंकि, बताइए क्यों प्रतीत होता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, प्रकाश का तरंग दैर्ध्य बहुत छोटा होता है, इसलिए प्रकाश हमें सीधी रेखा में चलता हुआ प्रतीत होता है। प्रकाश का तरंग दैर्ध्य छोटा होने के साथ साथ उसका विवर्तन भी बहुत छोटा होता है, जो हमारी आंखों को नहीं देख सकता, इसलिए ही प्रकाश हमें सीधी रेखा में चलता हुआ प्रतीत होता है। हमारा नेक्स्ट है, जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो निम्न में से कौन से एक अपरिवर्तित रहता है? तीव्रता, आवृत्ति, वेग, तरंग दैर्ध्य। बताइए इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो दोस्तों हमारा इसमें से आंसर होगा ऑप्शन नंबर ती, दो, सॉरी बी, आवृत्ति हमारा इसका आंसर सही आंसर होगा। आवृत्ति, आवृत्ति के कारण ही जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो उसका तरंग दैर्ध्य और वेग तो बदल जाते हैं, लेकिन उसकी आवृत्ति नहीं बदलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश की गति किसके बीच में से जाते हुए न्यूनतम होगी? तो आप बताइए कौन सा ऑप्शन हमारा सही होगा? दोस्तों इसका सही आंसर होगा कांच, ऑप्शन नंबर ए। जिस वस्तु या पदार्थ का अपवर्तनांक ज्यादा होता है प्रकाश, उसमें प्रकाश की गति न्यूनतम होती है। कांच का अपवर्तनांक सबसे ज्यादा होता है, इसलिए उसमें प्रकाश की गति न्यूनतम होती है। नेक्स्ट, सूर्य के, सूर्य के प्रकाश को धरती तक पहुंचने में कितना समय लगता है? तो आपके ऑप्शन हैं 4.2 सेकेंड, 4.8 सेकेंड, 8.5 मिनट या फिर 3.6 मिनट। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर C 8.5 minute. Next question है हमारा, प्रकाश सजावट और विज्ञापन के लिए विसर्जन नलिकाओं में प्रयुक्त होने वाली गैस कौन सी है? दोस्तों आपके बताइए जरा हमें इसमें से कौन सा आंसर सही होगा। पहला ऑप्शन है हमारा कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरा है अमोनिया, तीसरा है हमारा सल्फर डाइऑक्साइड, चौथा है हमारा नियॉन। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा हमारा नियॉन गैस। नियॉन गैस ऐसी है जो सजावट और विज्ञापन के लिए नलिका में प्रयुक्त होती है। ये हमारे इसको ही हम लैंपों और ट्यूब लाइट, ट्यूब लाइट में भी, प्रतिदीप्ति बल्बों में भी ये भरी जाती है। नेक्स्ट है हमारा निम्न शब्दों पर विचार कीजिए। आपको चार शब्द दिए गए हैं, समाजवाद, प्रजातांत्रिक, सार्वभौमिक और धर्मनिरपेक्ष। तो आपको बताना है जो हमारे वो हमारी प्रस्तावना दी गई है उसमें ये सही क्रम में कौन सा ऑप्शन इसका हमारा सही होगा। तो बताइए, इसका ऑप्शन हमारा सही होगा ए ऑप्शन। तो पहले आएगा हमारा सार्वभौमिक, दूसरा आएगा हमारा समाजवादी, तीसरा तीसरा अक्षर आएगा हमारा धर्मनिरपेक्ष और चौथे नंबर पे आएगा हमारा प्रजातांत्रिक। नेक्स्ट है, भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है ऑप्शन नंबर एक है सभी मामलों में अंतिम अधिकार जनता के पास होगा, भारत में संसदीय शासन नहीं है, भारत में वंशानुगत शासन नहीं है, भारत राज्यों का एक संघ है। तो बताइए इसका कौन सा आंसर सही होगा? दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बताइए कौन सा सही होगा? इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। भारत में वंशानुगत शासन नहीं है, उसको बोलते हैं हम गणतंत्र। दोस्तों गणतंत्र का तात्पर्य भारत का राष्ट्रीय अध्यक्ष निर्वाचित होगा, ना कि वंशानुगत होगा। गणराज्य के सभी नागरिक समान होते हैं, अतः वे किसी भी लोक पद हेतु निर्वाचित हो सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा संविधान की प्रस्तावना के बारे में कौन सा कथन सही है? पहला है समाजवाद धर्मनिरपेक्ष शब्द 1950 में लागू संविधान के अंग नहीं थे। दूसरा है यह शब्द 1977 के द्वारा जोड़ा गया। तीसरा ऑप्शन है हमारा यह शब्द 1985 में संशोधन द्वारा जोड़ा गया या यह शब्द संविधान की प्रस्तावना के अंग में नहीं है। दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, समाजवाद धर्मनिरपेक्ष शब्द 1950 में जब लागू हुआ था तो उसमें ये ये हमारा मतलब ये शब्द नहीं था और ये जो शब्द है हमारा बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था और इसके साथ साथ हमारे दो दो शब्द और जोड़े गए थे, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। ये बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा 1976 में जोड़े गए थे। दोस्तों आपको याद रखना एस पी ए यानी कि एस फॉर समाजवाद, पी फॉर पंथ निरपेक्ष और ए फॉर अखंडता। आपको ये तीन शब्द याद रखना है। एस पी ए ये बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़े गए थे। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने धारणा प्रस्तुत की कि उद्देशिका संविधान का भाग नहीं है? आपके ऑप्शन है, देखकर बताइए कौन सा आंसर हमारा सही होगा। दोस्तों इसका आंसर सही होगा हमारा ऑप्शन नंबर, बताइए बताइए, ऑप्शन नंबर तीन, बम्बई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया। दोस्तों जो बेरूबारी मामला था, इसमें से जो बेरूबारी मामला था वो हमारा सन 1960 के बाद में उच्चतम न्यायालय ने उस उद्देशिका में संविधान का अंग उसको नहीं माना था। लेकिन जो केशवानंद भारती मामला था, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 में उद्देशिका को संविधान का भाग बताया था और इसमें संशोधन भी किया जा सकता है उद्देशिका में, ये भी इस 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 वाद में बताया गया था। वहीं जो बम्बई वाद था, बम्बई वाद में उन्नीस सौ तिरानवे का था, उसमें जस्टिस रामास्वामी ने प्रस्तावना को संविधान का एक अभिन्न अंग बताया था। नेक्स्ट है, भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होता है, होती है। बताइए किससे प्रस्तावना किससे स्टार्ट होती है? हमारे ऑप्शन है प्रजातांत्रिक भारत शब्दों से, जनता के जनतंत्र शब्दों से, जनता के लोकतंत्र शब्दों से, या हम भारत के लोग शब्दों से। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा हम भारत के लोग शब्दों से। प्रस्तावना जो शुरू होती है वो शुरू होती है भारत, हम भारत के लोग का तात्पर्य इसमें क्या होगा? अब बताइए आपको, हम भारत के लोग, इसके से मतलब क्या है? इसका मतलब है संविधान का जो मूल स्रोत है वो भारत की जनता है। यह शब्द संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर की उद्देशिका में प्रयुक्त शब्द हम संयुक्त राष्ट्र के लोग के समरूप है। नेक्स्ट है, कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस एक राज्य से होकर नहीं गुजरती है? दोस्तों जो कर्क रेखा है वो आठ राज्यों से होकर गुजरती है। अब इसमें से बताइए कौन सा ऑप्शन हमारा सही नहीं है। इसका सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, ओडिशा से। दोस्तों जो आ, जो हमारी कर्क रेखा है वो हमारे किस किस से गुजरती है? सबसे नंबर वन पे आएगा गुजरात, फिर उसके बाद देखिए राजस्थान, फिर मध्य प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़, फिर झारखंड, फिर पश्चिम बंगाल, फिर त्रिपुरा और फिर असम। एक बार फिर से रिवाइज कराती हूँ, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। नेक्स्ट है हमारा, निम्न में से कौन सा कथन साढ़े बयासी डिग्री डिग्री पूर्वी देशांतर के संबंध में सही नहीं है? अब हमारे ऑप्शन है, यह भारत के लिए मानक देशांतर है। तो दोस्तों ये हमारे ऑप्शन जो है वो एकदम सही है। नेक्स्ट है, इस रेखा का स्थानीय समय ग्रीनविच समय से साढ़े पाँच घंटे आगे है। तो दोस्तों ये भी हमारा एकदम सही क्वेश्चन, ये भी हमारा एकदम सही सही ऑप्शन है। नेक्स्ट है, यह रेखा इलाहाबाद के समीप से गुजरती है। तो क्या ये ऑप्शन सही है? तो ये भी हमारा ऑप्शन एक ऑप्शन सही है। जब तीन सही है तो एक हमारा लास्ट वाला गलत हो ही जाता है। ये भारत को दो बराबर भागों में बांटती है। दोस्तों ये हमारा ऑप्शन एकदम गलत है और इसकी जगह हमारा आएगा कर्क रेखा हमारे भारत को दो बराबर भागों में बांटती है। और जो ग्रीनविच रेखा है वो हमारी एक काल्पनिक रेखा है जो पृथ्वी पर जीरो डिग्री देशांतर रेखा पर खींची गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान भूमध्य रेखा के निकट है? बताइए जरा। जो हमारा भूमध्य रेखा अर्थात जो हमारी विषुवत रेखा को ही भूमध्य रेखा कहते हैं, बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा? दोस्तों इसका सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, जो हमारा इंदिरा पॉइंट है वो हमारा भूमध्य रेखा के पास है। दोस्तों जो इंदिरा पॉइंट है भूमध्य रेखा के निकट होने के साथ साथ ये हमारा दक्षिणतम बिंदु भी है जो ग्रेट निकोबार द्वीप समूह में है। भारत का जो दक्षिणी बिंदु है वो ग्रेट निकोबार में है, उसका नाम क्या है? इंदिरा पॉइंट। जो हमारा उत्तरतम बिंदु है वो है हमारा इंदिरा कोल, जो कि कहाँ पड़ेगा? हमारा जम्मू कश्मीर में। जो पश्चिम पश्चिम का जो सबसे पश्चिम का बिंदु है भारत का वो है गौर माता, जो पड़ता है हमारा गुजरात में। पूर्वोत्तर का जो बिंदु है वो हमारा पड़ता है कीबीथू, अरुणाचल प्रदेश। और जो हमारा मुख्य दक्षिणी सीमा है मुख्य भूमि की, जो दोस्तों हमारा जो ये हमारा ग्रेट निकोबार द्वीप समूह इंदिरा पॉइंट पड़ता है वो हमारा मुख्य भूमि में ना पड़ के वो ग्रेट निकोबार में पड़ता है, तो इसलिए हम इसको, और जो मुख्य भूमि का दक्षिणी भाग पड़ता है वो हमारा पड़ता है कन्याकुमारी तमिलनाडु में। दोस्तों आपको ये सारे ऑप्शन याद करने हैं क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा देश क्षेत्रफल में से में भारत से बड़ा नहीं है? आप बताइए, इसमें से ऑप्शन देख के बताइए कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा। दोस्तों इसमें जो सबसे मतलब भारत से बड़ा नहीं है वो ऑप्शन नंबर है, बताइए कौन सा, अभी हमें कमेंट करके बताइए कौन सा ऑप्शन हमारा सही होगा। तो दोस्तों इसमें जो हमारा फ्रांस है वो हमारा भारत से बड़ा नहीं है। दोस्तों हमारे भारत जो है वो हमारा विश्व का क्षेत्रफल की दृष्टि से सातवें नंबर पे आता है। वहीं हमारा इससे जो सब केवल हमारे भारत से जो बड़े हैं वो नंबर वन पे आता है रूस, जो कि हमारा एश, एशिया में पड़ता है। फिर हमारा कनाडा, सॉरी जो रूस है हमारा एशिया और हमारा यूरोप दोनों में पड़ता है। उसके बाद नेक्स्ट पे आता है हमारा कनाडा, फिर आता है चाइना, फिर आता है अमेरिका, फिर आता है ब्राजील, फिर आता है ऑस्ट्रेलिया। तो उसके बाद कौन सा आता है? भारत। भारत हमारा क्षेत्रफल की दृष्टि से सातवें नंबर पे आता है और जनसंख्या की दृष्टि से भारत हमारा दूसरे नंबर पे आता है। और पहले नंबर पे कौन सा है? चाइना। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राज्य समूह की सीमाएं बांग्लादेश से जुड़ी हुई हैं? देखकर बताइए कौन सा ऑप्शन हमारा सही होगा।
दोस्तों, इसके जो हमारा यूपी की बांग्लादेश से है, यहाँ पे यही ऑप्शन यूपी की वजह से गलत हो जाता है, क्योंकि यूपी की जो सीमाएं हैं वो बांग्लादेश से नहीं जुड़ी हुई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट में हमारा है त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, असम और मणिपुर। दोस्तों बताइए इसमें से कौन सा सही होगा? हमारा ऑप्शन इसमें से जो सही होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, हमारा एकदम सही आंसर होगा। और बाकी जो बचे हमारा बी भी गलत है और हमारा डी भी गलत है। हमारा पश्चिम बंगाल उससे बांग्लादेश से जुड़ा हुआ है, असम से जुड़ा हुआ है, त्रिपुरा जुड़ा हुआ है, मेघालय जुड़ा हुआ है, वही हमारा मिजोरम भी बांग्लादेश से जुड़ा हुआ है। हमारे जो भा, हमारे भारत के जो सात पड़ोसी देश हैं जिनसे हमारे भारत की सीमाएं लगती हैं, उसमें हमारी जो बांग्लादेश की सीमाएं हैं वो सबसे लंबी सीमा है, जिसकी लंबाई कितनी है? चार हजार छियानवे किलोमीटर। नेक्स्ट है तीरंदाजी विश्व कप 2021 में किसने स्वर्ण पदक जीता है? दोस्तों करंट का हमारे UPPCS में बहुत बड़ा महत्व रहता है, तो आपके करंट के क्वेश्चन भी मैं आपके सारे कवर करा दूंगी, आप चिंता मत कीजिएगा, मैं सारा अच्छे से आपको कवर कराऊंगी, आपको लास्ट में ये नहीं लगेगा कि हमारा कुछ छूट गया है। तो दोस्तों इसका सही आंसर बताइए, दीपिका कुमारी इसका आंसर होगा, मल्लेश्वरी इसका आंसर सही होगा, या कैथरीन ब्राइंट इसका आंसर सही होगा, या मिथाली राज? तो दोस्तों हमारा इसका सही आंसर होगा, बताइए बताइए, हमारा इसका सही आंसर होगा option number A, Deepika Kumari. 2000 इसने 21 का तीरंदाजी विश्व कप जीता है। ये जो तीरंदाजी कप था वो जून 2021 में संपन्न हुआ था, जो कि दीपिका कुमारी ने पेरिस में संपन्न हुआ था ये। और जो हमारे एक ही दिन में इन्होंने बैक टू बैक स्वर्ण पदक जीत के नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है। नेक्स्ट, तिरानवेवें ऑस्कर पुरस्कार 2021 में किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड प्रदान किया गया है? तो आपके ऑप्शन है Nomadland, next film the fire, next the Hurt Locker, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये आपको याद करना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और इसका ऑप्शन होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, नोमाडलैंड को इस बार तिरानवे ऑक्सर सॉरी ऑस्कर पुरस्कार प्रदान किया गया 2021 में। इसको आपको दोस्तों क्रम भी इसका याद रखना है, ये तिरानवे ऑस्कर अवार्ड हैं जो 2021 में संपन्न हुए। इसमें चीनी मूल के फिल्मकार क्लोए झाओ द्वारा निर्देशित अमेरिकी फिल्म नोमाडलैंड को सर्वाधिक तीन ऑस्कर से सम्मानित किया गया, जिसमें से सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला है, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड मिला है और सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार भी इसने जीता है। नेक्स्ट है हमारा इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2021 में किस उपन्यास के लिए ये दिया गया है? दोस्तों ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन UPPCS के फेवरेट होते हैं। तो बताइए इसका कौन सा आंसर सही होगा? इसका आंसर हमारा सही होगा at night all the blood I did black. दोस्तों ये जो हमारा कप है इंटरनेशनल बुकर बुकर प्राइज 2021, ये हमारे उसके लिए उनका जो मतलब जो प्रदान किया गया है ये उपन्यास है at night all blood is black.
डेविड यह पुस्तक जीतने वाले, ये किसकी है? ये डेविड डियोप ने लिखा है। किसको डी, किस उपन्यास को मिला? इसको, और इसके लेखक कौन है? डेविड डियोप। दोनों आपको ये इंपॉर्टेंट नाम है। एक तो आपको उपन्यास का नाम याद रखना है और ये किसने लिखा है, उपन्यासकार का आपको डेविड डियोप, दोनों के नाम याद रखने हैं। ये जो डेविड है हमारे, ये पुरस्कार जीतने वाले पहले फ्रांसीसी उपन्यासकार बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, और ये नेक्स्ट के साथ साथ ये हमारा लास्ट क्वेश्चन भी है। हिंदी का साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 किसे प्रदान किया गया है? तो दोस्तों इसके ऑप्शन है, option number A Anamika, option number दो अरुंधति सुब्रमण्यम, ऑप्शन नंबर तीन कमल कांत झा को, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए अनामिका को ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। हिंदी का साहित्य अकादमी पुरस्कार टोकरी में दिगंत थेरी गाथा के लिए 2000, उन्होंने 2014 में लिखी थी कविता संग्रह, इसी को, इन्हीं के लिए अनामिका को ये पुरस्कार दिया गया है। दोस्तों आज के लिए इतना ही, हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए और लाइक के साथ साथ इसको शेयर भी कीजिए जो दूसरे लोगों को भी इसके, इसका बेनिफिट उठा सके। Thank you, thank you so much.